बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Pakistan और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। मैंने मौजूदा सियासी सूरत हाल पर सुबह सुबह उठ के कुछ कॉलम्स पढ़े, तजिया निगारों की राय जानने की कोशिश की कि Supreme Court के फ़ैसले के बाद की सूरत हाल को लेकर हुकूमती हलकों में क्या सोच पाई जा रही है। उस साइड का वर्जन भी सामने आना चाहिए ना, थोड़ी सी उसके ऊपर बात करते हैं। हुक्मरान जमात के सदर Nawaz Sharif की वज़ीर आज़म Shehbaz Sharif और वज़ीर आला पंजाब Maryam Nawaz से तफसीली मुशावरत हुई है मरी में, और इस मुशावरती अमल में नायब वज़ीर आज़म Ishaq Dar भी मौजूद थे। तो सुनने को कितना अजीब सा लगता है, बड़ा दिलचस्प लगता है कि वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म, वज़ीर आला, पार्टी के सदर, ये कोई बहुत बड़ी जैसे कोई मीटिंग होने लगी है कि उस मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव भी बैठा है, नायब वज़ीर आज़म भी बैठा है, पार्टी का सदर भी है, एक सूबे का वज़ीर आला भी है। लेकिन दर हकीकत ऐसा लगता है कि ये पार्टी के तीन चार लोग हैं या फैमिली के तीन चार लोग हैं, बल्कि पार्टी को भी छोड़िए, हैं तो सारे उहदे फैमिली के पास ना। तो ऐसा लगता है कि फैमिली के तीन चार लोग बैठ के अगर मीटिंग करें तो ऐसा लगता है कि वज़ीर आज़म भी बैठे हुए हैं, नायब वज़ीर आज़म भी बैठे हुए हैं, वज़ीर आला भी बैठे हुए हैं और जनाब पार्टी के सदर भी बैठे हैं, और मुल्की सियासी सूरत हाल के हवाले से कोई बहुत बड़े फ़ैसले और कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन होने वाली है। तो जो कुछ लोग फिर तनकीद करते हैं ना फैमिली लिमिटेड कंपनी का कह के, तो कहीं किसी हद तक जायज़ तनकीद लगती है ना कि वज़ीर आज़म भी घर का है, नायब वज़ीर आज़म भी घर का है, वज़ीर आला पंजाब भी घर का है, पार्टी का सदर भी घर का है, तो बाहर किससे मुशावरत करनी है? वो बाहर जिनसे मुशावरत करनी थी वो इजलास मुलतवी हो गया और बताया गया कि कोई मेरा ख्याल है फ़र्दन फ़र्दन कुछ लोगों से मुशावरत जारी है, कुछ लोगों से टेलीफोन पर हो गया मशवरा, कुछ लोगों जो बाकी है उनसे मुहर्रम के बाद या आशूरा के बाद बातचीत हो जाएगी और फिर इसके ऊपर कोई कलेक्टिव जो है वो रिस्पांस दिया जाएगा। यक नुकाती एजेंडा जो है वो बेसिकली Supreme Court का फ़ैसला है कि Supreme Court के फ़ैसले पर किस किस्म का रद्द अमल आना चाहिए। पार्टी के बहुत सारे लोग कहते हैं कि जनाब बड़ा सख्त किस्म का रद्द अमल आना चाहिए क्योंकि तहफ़्फ़ुज़ात है। उनको ऐसा लगता है कि भाई हमारा हक छीन के PTI के पास चला गया, मतलब इतना पक्के मुंह से कहते हैं कि PTI को क्यों रिलीफ मिल गया या क्यों इंसाफ मिल गया, उनको लगता है ये सीटें हमारी थी। मतलब उनको बिठा के बंदा कभी पूछे ना कि यार सही सही बताओ, दिल पे हाथ रख के बताओ ये सीटें आप लोगों की थी। और अभी जिस तरह से कह रहे हैं ना Supreme Court के फ़ैसले पर सख्त रद्द अमल, फिर कुछ लोग कहते हैं कि जनाब पार्लियामेंट की तरफ से जवाब दिया जाए, और ऐसा ऐसी सोच है भी कि आने वाले दिनों में पार्लियामेंट का कोई इजलास बुलाया जाए और उसमें हों धुआंधार तकारीर, क्योंकि ये एक आईनी या कानूनी पोजीशन है कि पार्लिमान की जो कार्रवाई है उसको आईनी कानूनी कवर हासिल है, यानी पार्लिमान में की जाने वाली कोई कार्रवाई है उसके ऊपर आप जवाबदेह नहीं है। आपको कोई ये नहीं कह सकता कि आपने पार्लिमान में खड़े होकर ये तकरीर की और इसको तनकीद का निशाना बनाया। आप जिस पे भी तनकीद करें ऐवान के अंदर वो प्रोटेक्टेड है, उसमें आपको कोई पूछगछ नहीं है। आप अदलिया के ऊपर जो मर्ज़ी करें आपको कोई नहीं पूछेगा। और मुझे याद है Shehbaz Sharif साहब ने बड़ी तकारीर की, साबिक चीफ जस्टिस जो थे उमर अता बंदियाल, उनके टाइम पे, और सारी की सारी तकारीर उन्होंने ऐवान के अंदर की, बाहर कुछ नहीं कहते थे, ऐवान में कहते थे और जितना जो उनके दिल में आता था वो कहते थे। और उनके और साथी भी कहते थे, ये वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और बहुत सारे लोगों ने तकारीर की। तो चूँकि ऐवान की कार्रवाई प्रोटेक्टेड है तो कोई कार्रवाई नहीं हो सकती, तो इसलिए अभी ये सोच पाई जा रही है कि तगड़ा रिस्पॉन्स जो है इस अदालती फ़ैसले पर वहाँ से दिया जाए। और अब आप देखिएगा आने वाले दिनों में हो सकता है इसके ऊपर आपको यही सारा कुछ देखने को मिले कि जनाब अदलिया के ऊपर तनकीद, क्योंकि ये फ़ैसला इतनी आसानी से आ, इसके ऊपर अमल दरामद हो जाए ये भी मुश्किल लग रहा है, और ये हज़म हो जाए हुक्मरान इत्तेहाद को ये उससे भी ज़्यादा मुश्किल लग रहा है। तो कुछ तजज़िया निगारों की मैं राय पढ़ रहा था, वो तो बड़ी दिलचस्प सूरत हाल बता रहे हैं कि जनाब ऐसा भी मुमकिन है कि स्पीकर कौमी असम्बली जो हैं वो Supreme Court के फ़ैसले पर अमल दरामद ही ना करें हैं। तो मैं सोच रहा था ये जवाज़ क्या बताते हैं, इसलिए कि क्योंकि कार्रवाई ऐवान के अंदर की प्रोटेक्टेड है तो हो सकता है वो अमल दरामद ना करे और Supreme Court उन, उन उनको कुछ कह नहीं सकती। तो मैं ये सोच रहा था कि अगर ऐसी ही सिचुएशन है, एक लम्हे के लिए अगर आप सपोज़ कर लें कि ऐसा कुछ हो सकता है, तो फिर तो इमरान खान अपनी हुकूमत बचा लेते। जब Supreme Court ने कहा था कि जनाब इतने टाइम फ्रेम में आप अदम अदम एतमाद की तहरीक के ऊपर वोटिंग कराएं, तो फिर वहाँ के इमरान खान के जो स्पीकर थे कौमी असम्बली के, वो भी कहते थे कि जनाब ऐवान की कार्रवाई प्रोटेक्टेड है, मैं नहीं Supreme Court का फ़ैसला मानता। तो ये तो कोई लॉजिक नहीं हुई कि Supreme Court ने फ़ैसला दिया और स्पीकर कहे कि जनाब मैं नहीं मानता क्योंकि ऐवान की कार्रवाई प्रोटेक्टेड है, ऐसा हो नहीं सकता। पता नहीं क्यों तजज़िया निगार जो है वो इस किस्म की अचानक से ख्वाहिश को ख़बर बना लेते हैं या सोचने लग जाते हैं कि जनाब ये हो सकता है, और फिर आप लोगों को एज it is बताने भी लग जाते हैं। जो अंसार अब्बासी साहब हैं उनका मैंने कॉलम पढ़ा, वो ये कह रहे हैं कि जनाब Supreme Court का जो फ़ैसला है ये फ़ाइनल है और इसी के ऊपर अमल दरामद होगा और कोई ऑप्शन नहीं है, अमल दरामद करना पड़ेगा, यही Supreme Court का फ़ाइनल फ़ैसला है। और इसमें अगर वो नज़रसानी में भी चले जाएं, let's suppose, ये मेरी अपनी राय है, नज़रसानी में भी चले जाएं तो कोई स्कोप नहीं है क्योंकि इसी बेंच के पास जानी है, कोई अलग से तो जजेस आ नहीं जाने। ये फुल कोर्ट ने फैसला दिया ना, तो फुल कोर्ट ने बड़ा सोच विचार करके दिया है और कोई मार्जिन भी कोई थोड़ा सा नहीं है, ग्यारह दो का मार्जिन है या आठ पाँच का मार्जिन है, इसलिए ये फाइनल ही है। नज़रसानी में भी चले गए तो हजीमत के सिवा कुछ नहीं है। तो बहरहाल जो अंसार अब्बासी साहब ने कुछ और बातें भी बताई हैं, उनके कॉलम में क्या लिखा है, बस शुक्रिया अंसार अब्बासी या कर्टसी अंसार अब्बासी, मैं उनके कॉलम का हिस्सा जो है वो आपके सामने एज it is पढ़ के बताता हूँ कि वो क्या सोच रहे हैं इस सारे मामले में, ताकि दूसरी साइड का वर्जन भी आपके सामने आ सके। उन्होंने बताया है कि शहबाज हुकूमत को अगर ख़तरा हुआ इन फ्यूचर तो वो किससे होगा, ये सारी तफसील आपके सामने रखता हूँ। अंसार अब्बासी साहब ने अपने कॉलम में लिखा है कि अदलिया के जो हालिया फ़ैसले हैं उनसे इमरान खान और तहरीक इंसाफ को बड़ी सियासी कामयाबियाँ मिल रही हैं। फॉर एग्जांपल, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो पिटिशन थी उसमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने तो ये कहा था कि जितनी भी मखसूस नशिस्तें हैं वो उन्हें दी जाएँ, यानी सुन्नी इत्तेहाद को। लेकिन इसके जवाब में Supreme Court ने कौमी और सूबाई असम्बलियों में तहरीक इंसाफ को ही बहाल कर दिया, यानी Supreme Court ने तहरीक इंसाफ को वो कुछ भी दे दिया जो उन्होंने मांगा भी नहीं था। तो वो लिखते हैं कि सियासी लिहाज से अगर इंतखाबात से पहले चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के अदालती फ़ैसले के नतीजे में तहरीक इंसाफ बहसीयत सियासी जमात इलेक्शन लड़ने से उस वक्त महरूम हो गई थी, तो गुज़िश्ता हफ्ते Supreme Court के जस्टिस मंसूर अली शाह के अक्सरियती फ़ैसले ने तहरीक इंसाफ को असम्बलियों में वापस बहाल कर दिया है। सियासी तौर पर अगर ये कहा जाए कि जस्टिस मंसूर अली शाह समेत Supreme Court के आठ जजेस ने दरअसल काजी फ़ाइज़ ईसा की अदालत के फ़ैसले को रिवर्स कर दिया है तो ये गलत नहीं होगा। फिर वो लिखते हैं कि Supreme Court का हालिया फ़ैसला आइनी है या आइन से बालातर, सियासी है या कानूनी, इस पर बहस जारी रहेगी, लेकिन जो हकीकत है वो ये कि ये फ़ैसला फ़ाइनल है और इसी पर अमल दरामद होगा। फिर वो कहते हैं कि इद्दत केस में बरियत इमरान खान और PTI के लिए बड़ी कामयाबी है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि तहरीक इंसाफ की इन तमाम सियासी कामयाबियों से ज़मीनी हकायक और सियासी सूरत हाल में क्या कोई तब्दीली आ सकती है। तहरीक इंसाफ की असम्बलियों में बहाली और मखसूस नशिस्तों के हसूल के बाद हुकूमती इत्तेहाद अगरचे दो तिहाई अक्सरियत से महरूम हो चुका है, लेकिन शहबाज हुकूमत को अभी भी कोई ख़तरा नहीं है। वो कहते हैं कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट एक पेज पर हैं और उन दोनों के दरमियान हुकूमत की मजबूती की सबसे बड़ी वजह ख़ुद इमरान खान और तहरीक इंसाफ का तर्ज सियासत है। जब तक इमरान खान लड़ाई में उलझे रहेंगे या जब तक वो Pakistan की मईशत को नाकाम बनाने का खेल खेलते रहेंगे, उस वक्त तक हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान किसी किस्म की कोई दरार का ख़तरा मौजूद नहीं है। अंसार अब्बासी साहब से मैं बसद एहतराम ये पूछना चाहता हूँ कि Pakistan की मईशत को नाकाम बनाने का खेल कौन खेल रहा है दरअसल? क्या आपने इमरान खान के दौरे हुकूमत और Shehbaz Sharif के दौरे हुकूमत का मुवाज़ना किया है बैठ के कभी? क्या इमरान खान के दौरे हुकूमत में जो 27 अरब डॉलर का रिज़र्व था वो आज के रिज़र्व से मैच कर रहा है? कम था या ज़्यादा था? ये भी बता दें कि क्या इमरान खान ने कर्जा ज़्यादा लिया था या Shehbaz Sharif के दौरे हुकूमत में ज़्यादा कर्जा लिया गया है? तो ये कहना कि इमरान खान कोई इससे खेल रहा है मईशत से या Pakistan की मईशत को नाकाम करना चाहता है, तो मैंने उनको कवर किया है, रिपोर्ट किया है एक एक दिन जब वो वज़ीर आज़म थे। तो मैं बड़े वसूख से, बड़े दावे से ये कह सकता हूँ कि जितनी उस बंदे ने जान मारी, जितनी उस बंदे ने मेहनत की कि इकॉनमी किसी तरह से रिवाइव हो सके, वो टाइम, वो साढ़े तीन साल का जो वक्त था वो बेसिकली इकनॉमिक रिवाइवल के लिए ही मेरा ख्याल है मखसूस कर दिया गया था। मतलब छुट्टी कोई नहीं की, कोई बाहर के इस तरह के दौरे नहीं थे जैसे अभी तो हो रहा है ना, इधर से इनविटेशन आया तो इधर चले गए, उधर से इनविटेशन आया तो उधर चले गए और मिला कुछ भी नहीं अभी तक, सिर्फ दौरे ही हो रहे हैं। इमरान खान के टाइम पे पूरी तवज्जो जो थी वो लॉन्ग टर्म मंसूबों के ऊपर और साथ में इकनॉमिक रिवाइवल के ऊपर थी, साथ ही मेड इन Pakistan के ऊपर थी ताकि एक्सपोर्ट्स जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा हों और इम्पोर्ट बिल कम से कम किया जाए। लेकिन इस टाइम फ्रेम में मैंने नहीं सुना कि इसके ऊपर कोई बात की हो। आपकी आईटी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो कितनी डाउन हो गई इमरान खान के टाइम के मुकाबले में। आज की अपनी आईटी एक्सपोर्ट्स देख लें और उसमें इंडिया का शेयर देखें और Pakistan का शेयर देखें। हम बड़ी मुश्किल से उस ट्रैक पर चढ़े थे कि आईटी एक्सपोर्ट्स हम बेहतर कर सकें और आज उसमें जो डाउनफॉल आया वो भी आप देख लें। तो ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको ये कहने पर मजबूर कर रही है कि इमरान खान ने कोई मुआशी डाउनफॉल कर दिया था? मैं समझने से कासिर हूँ, क्योंकि मेरे नज़दीक तो सत्ताईस अरब डॉलर का रिजर्व जो इमरान खान ने सेटल कर दिया था उस टाइम, उसको तो ये हुकूमत उसके तो करीब करीब भी नहीं पहुँच रही। इतना रिकॉर्ड कर्जा भी ले लिया, स्टिल आप अभी के रिजर्व देखें और सत्ताईस अरब डॉलर को देखें तो फिर बताएं कि कहाँ पर इकोनॉमिक डाउनफॉल था इमरान खान के मुकाबले में। मिले उनको भी साढ़े तीन साल हैं और यहाँ पे भी दो हज़ार बाईस से ऑनवर्ड आप अंदाज़ा लगा लें कि इतना टाइम हो गया। तो मेरा ख्याल है यहाँ पर थोड़ी सी अगर इंफॉर्मेशन बेहतर हो या हकायक दुरुस्त हो तो वो ज़्यादा बेहतर हो सकते हैं। खैर, अंसार अब्बासी साहब लिखते हैं कि इमरान खान बरियत के बावजूद अभी भी जेल में हैं और जो हालात नज़र आ रहे हैं वो उस वक्त तक जेल में रहेंगे जब तक वो इस्टेब्लिशमेंट से अपनी लड़ाई ख़त्म नहीं करते और मईशत के लिए ख़तरा बनने से बाज नहीं आते। ये फिर उन्होंने वही बात की है। खैर, अदालतें इमरान खान को रिलीफ देती रहेंगी, लेकिन हुकूमत और रियासत उन्हें जेल में रखने के जवाज़ पैदा करती रहेंगी। ये भी अंसार अब्बासी साहब कह रहे हैं। और फिर वो कहते हैं कि इमरान खान को ये मौका हरगिज़ नहीं दिया जाएगा कि वो कोई बड़े बड़े जलसे कर सकें या रैलियाँ निकालें। ये खेल ऐसे ही जारी रहेगा। इस सूरत हाल में शहबाज हुकूमत को अगर कोई ख़तरा है तो वो अपनी कारकर्दगी से है, खसूसन मुआशी परफॉर्मेंस से। आईएमएफ की डील वो कहते हैं हो चुकी है, बजट पास हो चुका। अब अगर Shehbaz Sharif मईशत में बेहतरी के लिए कोई बड़े फैसले नहीं कर सकते या उन पर अमल दरामद कराने में नाकाम हो जाते हैं तो फिर इस हुकूमत को कोई नहीं बचा सकता। वो कहते हैं कि शहबाज हुकूमत की नाकामी को मुक्तदरा की नाकामी भी समझा जाएगा। ये सूरत हाल कि इमरान खान कितने ही मकबूल क्यों ना हो, उनके लिए भी अच्छी नहीं है कि मुल्क में एक ऐसा बहरान पैदा हो जाएगा जिससे निकलना मुश्किल है। ऐसी सूरत हाल से मुल्क को बचाने के लिए सबको एक एक कदम पीछे हटना होगा और ऐसे मुज़ाकरात का रास्ता निकालें जिसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ Pakistan और अवाम की खुशहाली हो। फिर आखिर में वो लिखते हैं कि सियासी जमातों, मुक्तदरा, हुकूमत और साथ साथ अदलिया को भी अपने रवैयों में बेहतरी लाने की या गौर करने की ज़रूरत है। तो अंसार अब्बासी साहब का ये कॉलम है और इसमें उन्होंने जो हालात के ऊपर ज़रा रोशनी डाली है, आप उनके जो ख़यालात हैं उसके ऊपर भी रोशनी डाल सकते हैं। अभी तक के लिए इतना ही, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।